नमस्कार, मैं उदय शंकर, न्यूज बाइस्कोप में आप सबों का स्वागत है। बात करेंगे bihar के सियासत की। तो नीतीश को संयोजक नहीं बनाए जाने पर बेंगलुरु बैठक से नाराज होकर सीएम नीतीश bihar लौट आए। अब इस पर जमकर सियासत हो रही है। अब jdu ने congress पर सीधा हमला बोल दिया है। jdu नेता डॉक्टर विमल कारक ने कहा कि बिना नीतीश दो हज़ार चौबीस जीतना नामुमकिन है। मोदी को नीतीश ही हरा सकते हैं, ये congress के बस की बात नहीं है। क्या कुछ कहा है उन्होंने, सुनाते हैं हम आपको।
सपना चकनाचूर नहीं होता। और nitish kumar हमेशा से लड़ते आए हैं जीवन में, और आने वाले हिंदुस्तान में जो अपोजिशन का एका होगा बिना nitish kumar के नहीं हो सकता। nitish kumar कोई चीज़ बनना नहीं चाहते थे, उन्होंने कह दिया था कि हम प्रधानमंत्री के उम्मीदवार नहीं हैं। संयोजक तो इन लोगों का अपना स्वयं कहना था कि nitish kumar जी संयोजक उनको बनाया जाएगा। बिना nitish kumar जी के न ममता बनर्जी न अरविंद केजरीवाल, जो भी अपोजिशन के लोग हैं, बिना उसके संयोजक मानने के लिए तैयार नहीं है। बॉम्बे में भी जो बैठक होगी उसमें nitish kumar को ही संयोजक बनाया जाएगा, इस बात का हमको विश्वास है। जहाँ लौटने का सवाल है तो राजगीर में मलेमास मेला का उनको उद्घाटन करना था, तेजस्वी जी को भी करना था, इसलिए वो आए हैं, हमको ऐसा लगता है। एक दो मुद्दे पर नीतीश जी का मतभेद था। पहला तो ये था कि जो नाम india रखा गया था उस पर उन, उनको ऑब्जेक्शन था, ऐसा हमको लगता है। ऐसा पेपर के माध्यम से उनके मैंने जो मैंने देख रहा था, मैं जो देख रहा था उसमें भी इस तरह की बातें आई हैं। राय की बड़ी बड़ी बातें हैं। हम तो जनता दल यूनाइटेड में अभी अभी शामिल हुए पिछले ग्यारह जून को, और मुझको लगता है ये राष्ट्रीय अध्यक्ष और bihar के अध्यक्ष से अगर बात करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, वो उस पर प्रकाश डाल सकते हैं।
झलक रहा था ये।
देखिए, हिंदुस्तान की जनता congress को भी एक्सेप्ट नहीं करने जा रहा। congress को इसके लिए कभी काफ़ी लंबा समय का इंतजार करना पड़ेगा, मुझको ऐसा लगता है। चाहे वो सोनिया गांधी जी हों, चाहे rahul gandhi हों, कोई भी हो, उसको एक्सेप्ट नहीं करने जा रहा है, उस ऐसा लगता है मुझको।
बिना नीतीश सपना अधूरा रह जाए।
बिना नीतीश सपना अधूरा रहेगा, सपना चकनाचूर नहीं होता। और nitish kumar हमेशा से लड़ते।
तो jdu ने खुलकर अपनी नाराजगी जाहिर कर दी है, अपने मन की बात भी बोल दी है, congress पर निशाना भी साध दिया है। वहीं सियासत इस पर किस कदर हो रही है, इसे आप सुनकर समझ सकते हैं कि bjp सीधे सीधे हमला बोल रही है कि नीतीश ना आप घर के रहे ना घाट के। जरा सुनाते हैं वो बयान भी हम आपको।
आपको पता होना चाहिए, माननीय मुख्यमंत्री श्री nitish kumar जी को जिस अंग्रेजी से नफरत है, india शब्द का जो प्रयोग किया है उससे उनको जो विरोध था, आपको पता होना चाहिए कि congress जो है अंग्रेजों के नीति पर चलने वाली पार्टी है और उसी की संस्कृति पर चलने वाली पार्टी है। और आप गए थे पूरा बन ठन करके आपको न घर के छोड़ा न घाट के छोड़ा, तेरे कूचे से बहुत बेपर्दा होके निकले हम। माननीय मुख्यमंत्री श्री nitish kumar जी, पूरा विपक्ष समझ गया है कि आप कहीं के नहीं हैं, आप अप्रासंगिक हो गए हैं, bihar में अब आप आने वाले नहीं हैं और आपके पूरे जो सरकार चल रहा है उनको अब जनता पसंद नहीं कर रही है। भारतीय जनता पार्टी को bihar के जनता पसंद कर रही है, इसलिए आप लोग का प्रासंगिकता ही समाप्त हो गया। आपको अपमानित करके वहां से भगाया गया, पूरे शहर में होर्डिंग लगा करके बेइज्जत किया गया और बैठाया गया कहां, आप पहले ही भाग गए। इसलिए माननीय मुख्यमंत्री जी, अंग्रेजों के नीति और संस्कृति पर चलने वाली congress पार्टी जिसके विरोध में आप खड़ा हुए थे, उसी के गोद में बैठ करके इठलाने जो गए थे, आज आपको सही साइज में आपको औकात पर रख दिया।
और ज्यादा जानकारी के लिए इस वक्त हमारे साथ हमारे वरिष्ठ सहयोगी पटना से एस के राजीव जुड़ चुके हैं। सीधे चलेंगे उनके पास पटना स्टूडियो। एस के राजीव, जिस तरह से bjp ने हमला बोला है कि उन्हें बेइज्जत करके भगाया गया और उन्हें वहां से जानबूझकर स्थान नहीं दिया गया, संयोजक नहीं बनाया गया और पोस्टर लगाकर बेइज्जत किया गया, और वहीं अब jdu ने अगर congress पर हमला बोल दिया इन बातों को लेकर, तो यह तो स्पष्ट हो गया कि जो जख्म हरे हैं उन्हें कुरेदा जा रहा है।
आवाज नहीं मिल रही है।
तो हम आपको बता दें कि bihar के सियासत में इन दिनों इस बात पर चर्चा चल रही है कि आखिर nitish kumar के साथ ऐसा सलूक क्यों हुआ। nitish kumar जब सबसे पहले बेंगलुरु पहुंचते हैं तो ऐसे पोस्टर से उनका स्वागत होता है जिसमें उन्हें अनस्टेबल पी एम, अस्थिर पी एम कैंडिडेट बताया जाता है। और वहीं दूसरी तरफ जो सुल्तानगंज पुल धंस गया है, सुल्तानगंज पुल जो टूट गया है, उसे लेकर उसकी तस्वीरें दिखाई जाती हैं। nitish kumar पर सवाल खड़े किए जाते हैं। अब जाहिर सी बात है, बेंगलुरु में congress की सरकार है और उसके बावजूद इस तरह का होना सवाल खड़े करता है। jdu की नाराजगी वाजिब है, jdu congress के प्रति नाराजगी जता रही है। वहीं दूसरी तरफ अब आलम यह है कि bjp सीधे हमला हल्ला बोल रही है। एस के राजीव हमारे साथ जुड़े हुए हैं, सीधे चलेंगे पटना स्टूडियो। राजीव जी, जिस तरह से अब jdu ने यह खुलकर कह दिया है कि congress जो सपना देख रही है बिना नीतीश के पूरा होने वाला नहीं है, वहीं bjp साफ कह रही है कि नीतीश जी को बुलाकर बेइज्जत किया गया है, तो जाहिर सी बात है, और अगर jdu ऐसा कह रही है तो कहीं ना कहीं जो जख्म हरे हुए हैं उन, उन्हें लेकर उन जख्मों को कुरेदा जा रहा है।
देखिए उदय, दरअसल में दो हज़ार चौबीस के लिए कल जो है वो एक चुनावी चक्रव्यूह की रचना की गई है mahagathbandhan की तरफ से और उसका नाम रखा गया है india.
और अब लड़ाई जो है वो india बनाम एन डी ए की होगी। हालांकि अब इसे भाजपा जो है वो टर्न दे रही है और ये कह रही है कि भाई अब ये east india company है और जिसके तहत ये india इन लोगों ने बनाया है और उसकी लड़ाई वास्तव में जो है वो अब भारत से होने वाली है। लेकिन इस पूरे एपिसोड में कल अगर आप देखेंगे तो एक बड़ी अच्छी पंक्ति है कि बड़े बेआबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले। nitish kumar को लेकर कल से यही बात लगातार कही जा रही है, क्योंकि कल जब प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टार्ट हुआ था या फिर उसके पहले जब बैठक हो रही थी तो उस बैठक के विजुअल्स को अगर आप देख रहे होंगे गौर से, उदय आप चला भी रहे हैं स्क्रीन पर, तो उसमें सोनिया गांधी के बगल में nitish kumar को जगह नहीं दी गई थी, जबकि ये वही nitish kumar हैं जिन्होंने विधिवत इस पूरे चक्रव्यूह की रचना की थी। अभिमन्यु के रूप में इन्होंने चक्रव्यूह की रचना की, लेकिन ये अभिमन्यु तो नहीं बन सके, हाँ, लेकिन ये बाहर जरूर निकल गए उस फ्रेम से, क्योंकि सोनिया गांधी ने या, या, या फिर आप ये कह सकते हैं कि congress ने विधिवत कल nitish kumar को उसकी औकात बता दी। हम थोड़ा सा आपको लिए चलते हैं पीछे। कल जब nitish kumar सॉरी जब परसों nitish kumar बेंगलोर पहुंचे थे देर शाम, तो बेंगलोर की सड़कों पर एक पोस्टर लगा हुआ था, उसमें लिखा हुआ था अनवांटेड पी एम। आप अंदाजा लगाइए कि इससे बड़ी बेइज्जती किसी भी व्यक्ति की, किसी भी राजनेता की नहीं हो सकती है, और वो भी उस प्रदेश में जहां उसी दल की सरकार है जिसके जिस दल के द्वारा वहां पर बैठक बुलाई गई है। इससे एक कदम और आगे बढ़ के एक और पोस्टर लगाया गया था और यह उसमें लिखा गया था कि करप्शन का पुल, ब्रिज ब्रिज ऑफ करप्शन। आप अंदाजा लगाइए कि उसमें भागलपुर ब्रिज की की तस्वीर लगाई गई थी और उसमें यह लिखा गया था, यानी कि nitish kumar की को दो तरफ से घेरने की कोशिश जो है वो बेंगलुरु की सड़कों पर की गई थी। एक तो अनवांटेड और दूसरा जो है वो आपको करप्शन के मामले में, यानी कि जो दो चीज़ें बड़ी यू एस पी रही है nitish kumar की, एक तो उनकी स्वच्छ छवि, तो उस पुल के जरिए nitish kumar के स्वच्छ छवि को धक्का पहुंचाने की कोशिश की गई और यह बताने की कोशिश की गई कि इस देश में अगर सबसे ज़्यादा कोई अविश्वसनीय प्रधानमंत्री का कैंडिडेट है तो वो nitish kumar हो सकता है। आश्चर्य की बात यह है कि जिस देश जिस राज्य में congress की सरकार हो वहां पर इस तरीके के पोस्टर लग जाते हैं, लेकिन उस पोस्टर को वहां की प्रशासन, वहां की पुलिस नहीं उतार पाती है। यानी कि इनडायरेक्ट तरीके से कहीं ना कहीं से अगर आप माने तो ये पोस्टर भी congress के द्वारा ही वहां पर लगवाया गया हो सकता है। क्योंकि अगर bjp लगवाती तो bjp उस पोस्टर में निश्चित तौर पर अपना नाम देती, और अगर नाम नहीं भी देती तो पुलिस अब तक पोस्टर लगाने वाले को गिरफ्तार कर चुकी होती। दूसरी बेइज्जती nitish kumar की उस समय होती है जब वो मीटिंग में बैठते हैं और सोनिया गांधी nitish kumar को बहुत ज़्यादा तवज्जो नहीं देती है। आप देखे होंगे कि nitish kumar के बगल में जो है वो अरविंद केजरीवाल जैसे नेता बैठते हैं, ममता बनर्जी जैसी नेत्री बैठती हैं, लेकिन nitish kumar और लालू प्रसाद यादव जैसे नेता को वहां पर जगह नहीं दिया जाता है। यही बातें nitish kumar को कहीं ना कहीं से चुभी, और जो nitish kumar को बोलने का मौका भी उस जो मीटिंग में जो जानकारी मिल रही है कि nitish kumar को बहुत ज़्यादा बोलने का मौका भी नहीं, तेजस्वी को तो बोलने का मौका ही नहीं मिला, nitish kumar को भी बोलने का बहुत ज़्यादा मौका नहीं मिला। अब बारी थी nitish kumar की, लिहाजा जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की शुरुआत होती है तो ठीक उसके शुरुआत होने से पहले ही बहाना वही होता है जो अरविंद केजरीवाल ने कहा था कि उनकी फ्लाइट लेट हो जाएगी, जबकि आपको ये पता है कि चार्टर्ड प्लेन से ये तमाम नेता वहां पर पहुंचते हैं। देखिए, इशारा साफ है congress की तरफ से। हालांकि मल्लिकार्जुन खड़गे ने कल एक बात कही थी कि भाई rahul gandhi प्रधानमंत्री पद की रेस में नहीं है या प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार नहीं है, लेकिन उन्होंने यह नहीं कहा कि rahul gandhi जो है वो प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार नहीं होंगे। उन्होंने will be का इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने यह कहा कि भैया अभी वो नहीं है प्रधानमंत्री उम्मीदवार। देखिए, congress पूरे तरीके से इस प्रोग्राम को हाईजैक कर ली है और congress यह चाहती है कि वो उसके अनुसार ये जो पूरा mahagathbandhan जिसका नाम india रखा गया है, वो congress के अनुसार जो है वो india चले और congress उसका संचालन करे, जबकि nitish kumar ऐसा नहीं चाह रहे हैं। दूसरी जो महत्वाकांक्षा थी nitish kumar की वह यह थी कि उनको यह लग रहा था कि भाई उनको कल की मीटिंग में संयोजक के तौर पर घोषणा उनकी कर दी जाएगी, चलिए ठीक है प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार आप घोषित न करें, लेकिन उनको संयोजक बना दिया जाएगा। कल संयोजक पद को लेकर के भी कोई चर्चा नहीं हुई। तो कई ऐसी बातें थी जो nitish kumar को नागवार नागवार गुजरी। और nitish kumar के विषय में कहा जाता है कि वो बड़े साइलेंट पॉलिटिशियन है। एक शुगर बीमारी होती है उदय, आपको ये पता है कि शुगर के विषय में कहा जाता है कि वो साइलेंट किलर है।
जी
तो nitish kumar के विषय में भी कहा जाता है bihar की पॉलिटिक्स में कि वो साइलेंट किलर है। वो कब और किस वक्त किस तरफ करवट बदलेंगे, कब और किस वक्त किसको टारगेट पर लेंगे और कब और किस वक्त इसकी कहानी समाप्त कर देंगे राजनीति में, ये कहना बड़ा मुश्किल है। nitish kumar कल आए जब पटना, तो एयरपोर्ट पर लग, कैमरे लगे हुए थे, मीडिया के, के फ्लैश जो है वो चमक रहे थे, लेकिन nitish kumar ने मीडिया की तरफ देखा भी नहीं, वो सीधे निकले और गाड़ी से बैठ करके अपना सीएम हाउस चले गए। यानी उनकी नाराजगी कहीं ना कहीं से साफ झलक रही थी, क्योंकि ये वही nitish kumar हैं जब वो दिल्ली यात्रा से भी लौटते हैं एक छोटे से कार्यक्रम से भी, तो पटना एयरपोर्ट पर रुक करके वो मीडिया से बात करते हैं, मीडिया की ओर मुखातिब होते हैं और अपनी पूरी बात वो कहते हैं। लेकिन कल वो मीडिया के सामने नहीं, हालांकि अभी वो राजगीर में एक निजी एक सरकारी कार्यक्रम में गए हुए हैं, वहाँ पता नहीं वो मीडिया से बात करते हैं नहीं करते हैं, लेकिन इतना तय है कि जो दास्ताने जो बयां ये जो है कल की मीटिंग की, ये कुछ और ही कह रही है। जी उदय।
बिल्कुल बिल्कुल राजीव, जिस तरह से nitish kumar सक्रिय थे, कहा जा रहा था कि ये कॉन्सेप्ट उनका है, ये पहल उनकी है, वो कभी कोलकाता जा रहे थे, कभी तमिलनाडु जा रहे थे, वहां के मुख्यमंत्रियों से मिल रहे थे, उन्हें पटना आमंत्रित कर रहे थे। और अब जिस तरह से congress ने इस कार्यक्रम को हाईजैक कर लिया, वो ये बता रहा है कि nitish kumar को कहीं ना कहीं जानबूझकर इग्नोर किया गया, उन्हें दरकिनार होने वाला संदेश दिया गया है कि आप इसमें अगुवाई करने की कोशिश ना करें।
नहीं देखिए, ऑब्वियसली आप एक देखे होंगे कि एक बड़ी अच्छी बड़ा अच्छा एक प्रोवर्ब है, लोकोक्ति है कि भाई आप पानी में रह करके मगरमच्छ से बैर नहीं लेकर नहीं कर सकते हैं। आप अगर दो हज़ार उन्नीस के अगर आप वोट परसेंटेज को देखेंगे तो उस समय jdu जो है वो bihar में bjp के साथ मिलकर चुनाव लड़ी थी और bjp का जो वो jdu का जो वोट परसेंटेज था वो बीस के करीब था। bihar में अगर आप congress की बात करेंगे तो सात पॉइंट कुछ परसेंट के करीब था congress का वोट दो हज़ार उन्नीस में। दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में भी कमोबेश आंकड़ा यही रहा, jdu के वोट परसेंटेज में थोड़ी सी कमी आई। लेकिन अगर राष्ट्रीय परिप्रेक्ष्य की आप बात करेंगे तो jdu एक रीजनल पार्टी है, congress एक नेशनल पार्टी है। और अभी जो महाराष्ट्र सॉरी अभी जो कर्नाटका और हिमाचल में जो congress को एक अनएक्सपेक्टेड सक्सेस मिली है, वहाँ पर अप्रत्याशित सफलता मिली है, उससे निश्चित तौर पर congress के congress जो है वो इतराई हुई है और congress को ये लग रहा है कि congress का जो कद है वो उसके सामने अब nitish kumar कहीं ठहर नहीं सकते हैं। तो congress की स्ट्रेटजी रही है। अगर आप नाइनटीन फोर्टी सेवन से पहले भी जो congress हुआ करती थी ब्रिटिश पीरियड में भी, उस समय से लेकर के और अभी तक अगर आप congress की स्ट्रेटजी को समझेंगे तो congress की ये रणनीति रही है और congress उसी रणनीति के तहत काम करती है कि भाई आपसे जब उनको काम निकालना है तो आपको अपनी ओर मुखातिब करते हैं, आपको पूरी तरीके से वो शेल्टर देंगे, और जब उनको लगता है कि नहीं भाई अब इस व्यक्ति से काम निकल गया है तो फिर उसी तरीके से congress किनारे भी लगा देती है। और यही वजह है कि आप देखेंगे कि उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर के लगातार साठ पैंसठ सालों तक जो congress ने शासन किया उसके पीछे यही रहा कि खंडित खंडित पार्टियों को करके और फिर उसके बाद जो है सो congress खुद मेजोरिटी में बनी रही। तो congress की ये कोई नई रणनीति नहीं है, congress इस रणनीति पर पुराने समय से काम करती रही है। तो निश्चित तौर पर congress जो है वो कभी नहीं चाहेगी कि nitish kumar के कद को राष्ट्रीय स्तर पर इतना बड़ा बना दिया जाए कि आने वाले दिनों में वो congress के लिए ही चुनौती बन सके। हालांकि अब ऐसी स्थिति बनती हुई नहीं दिख रही है और हो सकता है कि nitish kumar जो है वो आने वाले दिनों में कोई बड़ा फैसला कर सकते हैं। लेकिन देखिए, राजनीति जो है वो हम लोग बार बार कहते हैं उदय कि संभावनाओं का खेल है। राजनीति में संभावनाएं हमेशा, स्कोप जो है वो आ, हमेशा बनी रहती है। और हम लोग news twenty two scope पर अभी हैं भी, तो हम लोग स्कोप की भी चर्चा करें तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। तो स्कोप जो है वो हमेशा congress ढूंढती रहती है और राजनीति में स्कोप जो है वो बनी भी रहती है। लिहाजा आने वाले दिनों में राजनीति किस करवट बैठेगी ये कहना बड़ा मुश्किल है, लेकिन इतना तय है कि nitish kumar कल जिस तरीके से कर्नाटका से लौट कर आए हैं बेंगलुरु से, और उसके बाद जो उनका बॉडी लैंग्वेज है मीटिंग से लेकर के और पटना लौटने तक, निश्चित तौर पर वो एक ऐसी कहानी को बयां कर रहा है जो कहानी nitish kumar के लिए कम से कम काफ़ी पैनिक है, काफ़ी पेनफुल है। जी उदय।
चलिए इसके राजीव, हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो सियासत में कब क्या हो कोई नहीं जानता और वही सब कुछ होता दिखाई दे रहा है। कल तक जिस विपक्षी एकता की पहल और अगुवाई nitish kumar कर रहे थे वो आज दरकिनार कर दिए गए हैं और jdu का दर्द भी खुलकर सामने आ गया है। jdu ने कह दिया है कि नीतीश के बिना congress कुछ नहीं कर सकती दो हज़ार चौबीस में। तो ये देखना दिलचस्प होगा कि अब nitish kumar का अगला कदम क्या होता है, वो क्या फैसला लेते हैं।